हेलो दोस्तों, तो लीजिए मैं एक बार फिर से आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक फ़नी और प्यारी सी मूवी को लेकर। हाँ, तो इसी के साथ शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। फिल्म की शुरुआत में बताया जाता है कि ये 50 वर्षों पहले की बात है। सभी जगह रोमनों द्वारा कब्जा कर लिया गया है, पर एक गांव अदम्य गर्ल्स अभी भी कायम है आक्रमणकारियों के खिलाफ। और फिर उस छोटे से गांव में एक नौजवान एलेफोलिक्स को दिखाया जाता है। एलेफोलिक्स एक प्रेम पत्र ग्रीस की राजकुमारी इरीना के लिए भेजता है, जिसमें वह कविताओं के साथ साथ अपने ग्रीस आने का संदेश भी भेजता है। उसके बाद एलेफोलिक्स खुद भी राजकुमारी से मिलने के लिए निकल पड़ता है। अब कुछ दिन बाद एलेफोलिक्स ग्रीस पहुंच जाता है, जहां राजमहल में ओलंपिक्स खेलों के लिए सर्वश्रेष्ठ एथलीटों का चयन किया जा रहा था। तो एलेफोलिक्स भी लाइन में लग जाता है, पर उसकी हालत देखकर उसे लाइन से बाहर निकाल दिया जाता है। फिर वो दूसरे दरवाजे से अंदर आ जाता है और सेवकों के कपड़े पहनकर राजा के पास पहुंच जाता है। वहाँ राजकुमारी इरीना राजा से यानी अपने पिता से अपने विवाह को लेकर लड़ रही होती है। उसके पिता उसकी शादी ब्रूटस से करवाना चाहते हैं, लेकिन राजकुमारी उससे शादी नहीं करना चाहती। वो तो एलेफोलिक्स के भेजे खतों की दीवानी है, क्योंकि एलेफोलिक्स राजकुमारी को प्यारी कविताएं लिख के भेजता था। राजकुमारी के पिता उसे समझाते हैं कि ब्रूटस रोम का राजकुमार है और अगर तुम उससे विवाह करोगी तो इसमें हमारा फायदा है। आगे दिखाया जाता है कि ब्रूटस ग्रीस पहुंच गया है और राजमहल में प्रवेश के लिए तैयार है। ब्रूटस एक funny आदमी है, वो अधिकतर उल्टी पुल्टी चीजें करता रहता है। वहीं इरीना अपने पिता को मनाने के लिए एलेफोलिक्स की कविताएं सुनाती है। तभी एलेफोलिक्स सामने आ जाता है और इरीना उसे पहचान लेती है। अब ब्रूटस भी वहां आ जाता है, जो कि इरीना अपनी होने वाली पत्नी को देखने आया था। यहाँ ब्रूटस और एलेफोलिक्स के बीच नोकझोंक शुरू हो जाती है, जिसमें एलेफोलिक्स शर्त रखता है कि जो Olympics Games को जीतेगा वही इरीना से शादी करेगा। इरीना और उसके पिता इस शर्त को मान लेते हैं, जिसके बाद ब्रूटस और एलेफोलिक्स अपने अपने घर लौट जाते हैं। अब जंगल में दो अजीब से आदमियों को दिखाया जाता है, जिनके नाम होते हैं ओबेलिक्स और Asterix, जो कि जादू कर सकते हैं और वो दोनों बहुत funny भी होते हैं। उनके साथ एक प्यारा सा डॉगी भी होता है। यहाँ एक और आदमी आता है जो जंगल में जॉगिंग कर रहा होता है। यहाँ ओबेलिक्स और Asterix उससे पूछते हैं कि क्या तुम्हारे पीछे सुअर पड़ गया है जो तुम ऐसे भाग रहे हो। तब वो उन्हें बताता है कि मैं ग्लूटस मैक्सिमस हूँ और मैं रोम साम्राज्य का सबसे तेज दौड़ने वाला आदमी हूँ। वो दोनों उस पर हंसते हैं और सामने से तेजी से आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर उन तीनों के बीच एक funny सी लड़ाई को दिखाया जाता है। ओबेलिक्स और Asterix एलेफोलिक्स के गांव के रहने वाले होते हैं और एलेफोलिक्स के गांव के अधिकतर लोग जादू कर सकते हैं। अब ओबेलिक्स और Asterix गांव पहुंच जाते हैं। यहाँ वो एलेफोलिक्स से मिलते हैं। एलेफोलिक्स सभी को पूरी बात बताता है। फिर वो लोग एलेफोलिक्स के साथ ग्रीस जाने के लिए तैयार हो जाते हैं और उनमें से एक बूढ़ा आदमी कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा और तुम्हें जादुई औषधि बनाकर दूंगा।
दूसरी ओर ब्रूटस अपने राजमहल पहुंच जाता है। यहाँ वो अपने पिता के पास जाता है जिसका नाम सीजर होता है। ब्रूटस सीजर को सारी घटना बताता है और उसे ब्लूबेरी खाने के लिए तोहफे में देता है जिसमें जहर मिला होता है, लेकिन सीजर उसे खुद ना खाकर अपने लेपर्ड को खिला देता है जिसे खाकर लेपर्ड मर जाता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि ब्रूटस अपने पिता को मारना चाहता है ताकि वो खुद राजा बन सके। अब ब्रूटस और उसकी सेना ओलंपिक्स की तैयारी में लग जाती है, पर ब्रूटस को तैयारी करने की जगह सोए हुए दिखाया जाता है और ब्रूटस सपने में खुद को राजा बने हुए भी देखता है। फिर रात के समय ब्रूटस एक गुफा में जाता है जहां डॉक्टर जैकल्स को दिखाया जाता है जिसने ब्रूटस के लिए एक जादुई घोल बनाया था जिसे पीकर ब्रूटस ताकतवर बन सकता था। दूसरी तरफ एलेफोलिक्स और उसके दोस्त ग्रीस के लिए निकल पड़ते हैं। ग्रीस में बहुत से देशों से और भी खिलाड़ी आए हैं। एलेफोलिक्स और उसके साथी भी ग्रीस पहुंच जाते हैं और वो लोग ओलंपिक्स में भाग लेने के लिए अपना नाम दर्ज करवाते हैं। उनकी टीम का नाम गर्ल्स होता है। अब अगले दिन खेलों की शुरुआत होती है और सभी खिलाड़ी अपने अपने देश के झंडे को लेकर सीजर के सामने आते हैं और ओलंपिक्स गेम्स को शुरू कर दिया जाता है। सबसे पहले भाला फेंक की प्रतियोगिता करवाई जाती है। सभी खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन करते हैं। अब बारी ब्रूटस की आती है। ब्रूटस भाला फेंकने से पहले डॉक्टर जैकल्स का दिया हुआ घोल पी लेता है जिससे उसकी मसल्स बन जाती है और वो ताकतवर बन जाता है। लेकिन जैसे ही ब्रूटस भाला फेंकने लगता है वो एक गुब्बारे की तरह मिस हो जाता है और उसकी सारी हवा निकल जाती है और सभी लोग उस पर जोर जोर से हंसते हैं। अब चक्का फेंक की प्रतियोगिता होती है जिसमें एलेफोलिक्स का साथी Asterix जीत जाता है क्योंकि उसके पास जादू होता है। उसके बाद गोला फेंक की प्रतियोगिता होती है जिसमें भी एलेफोलिक्स का दूसरा दोस्त ओबेलिक्स जादू से जीत जाता है। ब्रूटस उनकी जीत से बहुत उदास हो जाता है। तभी उसकी टीम का एक खिलाड़ी ग्लूटस मैक्सिमस कहता है कि हम उन्हें नहीं हरा सकते, उन गर्ल्स के पास जादुई औषधि है। ये सुनकर ब्रूटस भागता हुआ खेल के रेफरियों के पास जाता है और गर्ल्स की टीम पर जादू से जीतने का आरोप लगाता है। इस वजह से एलेफोलिक्स की टीम को विजेता ना बनाकर यूनान को विजेता बनाया जाता है। बाद में ब्रूटस के पिता सीजर उसे डांटते हैं कि तुम्हारा जीतना जरूरी है, नहीं तो मुझे तुम्हारी वजह से शर्मिंदा होना पड़ेगा। अब सभी खिलाड़ी अगली गेम की तैयारी में लग जाते हैं। रात में एलेफोलिक्स इरीना से मिलता है और वो दोनों प्यार भरी बातें करते हैं। दूसरी ओर ब्रूटस मैच के तीनों रेफरियों को अपने पास बुलाता है और उनके साथ मैच फिक्सिंग कर देता है। अगले दिन कुश्ती का मैच होता है जिसमें रोम यानी ब्रूटस की टीम जीत जाती है और लॉन्ग जंप में भी मैच फिक्सिंग की वजह से ब्रूटस जीत जाता है। दौड़ की प्रतियोगिता में तो ब्रूटस बहुत चीटिंग करता है, फिर भी वो जीत जाता है। यहाँ एलेफोलिक्स का दोस्त Asterix सीजर के सामने जाता है और रोम पर धोखा देने का आरोप लगाता है, जिससे सीजर डिसाइड करता है कि अब विजेता वो होगा जो रथ की दौड़ में जीतेगा। ये सुनकर ब्रूटस को छोड़कर और सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं।
अब ब्रूटस एक बार फिर से अपने पिता को मारने की कोशिश करता है, लेकिन फिर से सीजर बच जाता है। निराश होकर ब्रूटस डॉक्टर जैकल्स के पास जाता है और उससे रथ की दौड़ को जीतने के लिए कुछ जादुई घोल मांगता है, पर वो घोल ऐसा होना चाहिए जिससे किसी को भी उस पर शक ना हो। डॉक्टर जैकल्स ब्रूटस को एक जादुई घोल देता है, पर इस बार ब्रूटस उसे अपने सिपाही को टेस्ट करता है, पर वो घोल किसी काम का नहीं होता। अब ब्रूटस डॉक्टर जैकल्स और उसके साथी गर्ल्स के एक आदमी को किडनैप कर लेते हैं, जो कि जादुई घोल बनाता था, पर एलेफोलिक्स और उसके साथी उसे बचाने के लिए वहाँ पर आ जाते हैं। वो उन्हें बताता है कि ब्रूटस उससे शक्तिशाली घोल बनवाना चाहता है। तब एलेफोलिक्स के साथी Asterix को एक आइडिया आता है और वो उन्हें घोल देने के लिए मान जाते हैं। अब अगले दिन रथ की दौड़ शुरू होती है और ब्रूटस वो जादुई घोल पी लेता है, जिसके बाद वो बहुत शक्तिशाली बन जाता है, पर कोई भी समझ नहीं पाता कि उसमें इतनी शक्ति कहाँ से आई। ब्रूटस सभी खिलाड़ियों को एक एक करके रथों से नीचे गिरा देता है, लेकिन किसी तरह एलेफोलिक्स बचता बचाता आगे बढ़ता चला जाता है। इस बीच ब्रूटस की शक्ति खत्म हो जाती है और वो बहुत पीछे रह जाता है। वहीं दूसरी ओर एलेफोलिक्स जीत के बहुत करीब आ जाता है, पर एक बार फिर से ब्रूटस चीटिंग करता है और अपने घोड़ों को वो जादुई घोल पिला देता है, जिसकी वजह से उसके घोड़े बंदूक की गोली से भी तेज भागते हैं और ब्रूटस जीत जाता है। इरीना ये देखकर बहुत उदास हो जाती है, पर तभी एलेफोलिक्स का साथी Asterix एक बार फिर से ऑब्जेक्शन करता है और ब्रूटस पर चीटिंग करने का आरोप लगाता है, पर कोई भी उसकी बात का विश्वास नहीं करता। फिर Asterix रेफरियों से ब्रूटस और उसके घोड़ों की जीप को चेक करने के लिए कहता है, जो कि जादुई घोल की वजह से नीली हो गई थी। ये देखकर सब ब्रूटस को चीटर चीटर कहने लगते हैं। ब्रूटस की जीप को नीला कर देने वाले घोल का आइडिया Asterix का ही होता है, जिसके बाद एलेफोलिक्स ये गेम जीत जाता है। ब्रूटस ये देखकर बहुत गुस्सा हो जाता है और अपने सैनिकों के साथ मिलकर अपने पिता को घेर लेता है और खुद को राजा कहता है। यहाँ पर सीजर को एलेफोलिक्स का दोस्त ओबेलिक्स सैनिकों से बचाता है, जिससे सीजर गर्ल्स से खुश हो जाता है और उन्हें धन्यवाद भी कहता है। एलेफोलिक्स और इरीना की शादी हो जाती है, जिससे सभी बहुत खुश हो जाते हैं और जश्न मनाते हैं। अंत में ब्रूटस और उसके साथियों को जंजीरों में जकड़ा हुआ सीजर के समुद्री जहाज में चप्पू चलाते हुए दिखाया जाता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। Thanks for watching.